हेलो गाइस, मैं हूं Ariyan. गाइस, आज के इस वीडियो में हम आपको Kotak Mahindra Bank के FD के बारे में यानी Fixed Deposit के बारे में कंप्लीट जानकारी देंगे। जैसे कि अगर आप Kotak Mahindra Bank में अगर FD करते हैं तब new interest rate के अनुसार आपके FD के ऊपर कितने interest rate दिया जाएगा, FD का बेसिक Features और Benefits का रहेगा, और साथ ही साथ एक एग्जांपल के तौर पे भी बताएंगे कि अगर आप Kotak Mahindra Bank में अगर एक लाख का FD करते हैं तब कितना maturity amount आपको दिया जाएगा। ये सभी बातें आपको डिटेल्स में बताएंगे। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें। तो गाइस, जैसे कि मैं हर एक वीडियो में कहता हूं कि अगर आप किसी भी bank में अगर FD करते हैं तो पहले उस FD का बेसिक Features और Benefits आपके लिए जानना जरूरी होता है, ताकि इन फ्यूचर आपके लिए कोई दिक्कत ना आए। तो चलिए पहले जान लेते हैं Kotak Mahindra Bank के FD के बेसिक Features और Benefits के बारे में। तो जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं कि अगर FD ड्यूरेशन की बात करें यानी कितना दिन के लिए आप FD कर सकते हैं, तब मिनिमम सात दिन से मैक्सिमम दस साल के बीच में किसी भी टाइम के लिए आप FD कर सकते हैं। अगर मिनिमम FD अमाउंट की बात करें तब मिनिमम केवल पांच हजार रुपया से आप FD कर सकते हैं। और आपके जानकारी के लिए बता दूं, मैक्सिमम यहाँ पे कोई भी लिमिट नहीं दिया गया है, यानी मैक्सिमम जितना भी अमाउंट आप चाहे आप FD कर सकते हैं। अगर नॉमिनेशन फैसिलिटी की बात करें तब वो भी फैसिलिटी यहाँ पे दिया गया है, यानी अगर आप चाहे तो आपके FD के लिए आप किसी को नॉमिनी भी रख सकते हैं। अगर प्रीमैच्योर विड्रॉल की बात करें तब वो भी फैसिलिटी यहाँ पे दिया गया है, यानी FD करने के बाद अचानक अगर आपके पैसे की जरूरत होता है तब अगर आप चाहे तो आपके FD का अमाउंट मैच्योर होने से पहले ही आप bank से उठा पाओगे। लेकिन आपको यहाँ पे जानकारी रखना है कि किसी कारण अगर आप प्रीमैच्योर विड्रॉल करते हैं तब मैक्सिमम वन परसेंट तक चार्जेस लगेगा। अगर interest पे आउट की बात करें यानी FD के ऊपर आपका जितना interest बनेगा, अगर आप चाहे तो वो interest मंथली बेसिस पे यानी हर महीने में, क्वार्टरली बेसिस पे यानी तीन महीने अंतर, या फिर अगर आप चाहे तो वो interest FD मैच्योर होने के बाद भी ले सकते हैं। अगर टीडीएस चार्जेस की बात करें तब आपके FD के ऊपर टीडीएस तभी लागू होगा अगर किसी साल का आपके FD के ऊपर टोटल interest अगर चालीस हजार से ज्यादा होता है। और अगर आप सीनियर सिटीजन है तब आपके FD के ऊपर टीडीएस तभी लागू होगा अगर किसी साल का आपके FD के ऊपर टोटल interest अगर पचास हजार से ज्यादा होता है। लेकिन मैं आपको यहाँ पे यही सजेस्ट करना चाहूंगा कि FD करने के समय अगर आप जनरल सिटीजन है तब फिफ्टीन जी फॉर्म और अगर आप सीनियर सिटीजन है तब फिफ्टीन एच फॉर्म जरूर सबमिट करें, क्योंकि अगर आप फॉर्म सबमिट कीजिएगा तब आपके FD के ऊपर टीडीएस नहीं लागू होगा। तो गाइस, ये सब था इस bank का बेसिक FD Features और Benefits जो आपके लिए जानना जरूरी था। तो चलिए आप जान लेते हैं कि अगर आप Kotak Mahindra Bank में अगर FD करते हैं तब new interest rate के अनुसार आपके FD के ऊपर कितने interest rate दिया जाएगा। लेकिन interest rate बताने से पहले एक बात मैं आपको पहले ही बता दूं कि अगर आप सीनियर सिटीजन है यानी अगर आपका उम्र अगर साठ साल या फिर अगर साठ साल से ज्यादा है तब इस bank में FD करने पर आपका जो interest rate रहेगा वो नॉर्मल interest rate से ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो परसेंट आपको ज्यादा interest दिया जाएगा। तो सीनियर सिटीजन्स के लिए काफी अच्छा बेनिफिट यहाँ पे दिया गया है। तो जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं कि स्टार्टिंग जो interest rate है यानी सात दिन से तीस दिन के अंदर FD करने पर जनरल सिटीजन्स के लिए interest rate रहेगा टू पॉइंट सेवन फाइव परसेंट और सीनियर सिटीजन्स के लिए interest rate रहेगा थ्री पॉइंट टू फाइव परसेंट। ठीक इसी तरह से interest rate बढ़ता रहेगा। और अगर आप अगर एक साल के लिए FD करते हैं यानी अगर आप तीन सौ पैंसठ दिन से अगर थ्री एट्टी नाइन डेज के बीच में FD करते हैं तब जनरल सिटीजन्स के लिए interest rate रहेगा सेवन परसेंट और सीनियर सिटीजन्स के लिए interest rate रहेगा सेवन पॉइंट फाइव जीरो परसेंट।
अगर आप दो साल से तीन साल के कम के टाइम के बीच में FD करते हैं तब जनरल सिटीजन्स के लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा six point seven five percent और सीनियर सिटीजन्स के लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा सेवन पॉइंट टू फाइव परसेंट। अगर आप तीन साल से चार साल के कम के टाइम के बीच में FD करते हैं तब जनरल सिटीजन्स के लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा सिक्स पॉइंट फाइव जीरो परसेंट और सीनियर सिटीजन्स के लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा सेवन परसेंट। अगर आप चार साल से पाँच साल के कम के टाइम के बीच में FD करते हैं तब जनरल सिटीजन्स के लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा सिक्स पॉइंट टू फाइव परसेंट और सीनियर सिटीजन्स के लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा सिक्स पॉइंट सेवन फाइव परसेंट। और अगर आप पाँच साल से अगर मैक्सिमम टाइम यानी दस साल के बीच में FD करते हैं तब जनरल सिटीजन्स के लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा सिक्स पॉइंट टू जीरो परसेंट और सीनियर सिटीजन्स के लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा सिक्स पॉइंट सेवन जीरो परसेंट। तो गाइस चलिए आप एक एग्जांपल के तौर पे जान लेते हैं कि अगर आप Kotak Mahindra Bank में अगर एक लाख के FD डिफरेंट टाइम के लिए करते हैं, जैसे कि अगर आप एक लाख के FD अगर एक साल या फिर पांच साल या फिर मैक्सिमम टाइम यानी दस साल के लिए करते हैं, तब तीनों अलग सिचुएशन में जनरल सिटीजन्स के लिए या फिर सीनियर सिटीजन्स के लिए कितना मैच्योरिटी अमाउंट आपको दिया जाएगा। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर आप जनरल सिटीजन्स के लिए अगर एक लाख के FD एक साल के लिए करते हैं तब आपके लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा सेवन परसेंट और आपका मैच्योरिटी अमाउंट बनेगा एक लाख सात हजार एक सौ छियासी रुपया का। अगर आप सीनियर सिटीजन्स के लिए अगर एक लाख के FD एक साल के लिए करते हैं तब आपके लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा सेवन पॉइंट फाइव जीरो परसेंट और आपका मैच्योरिटी अमाउंट बनेगा एक लाख सात हजार सात सौ चौदह रुपया का। गाइस अगर आप जनरल सिटीजन्स के लिए अगर एक लाख के FD पांच साल के लिए करते हैं तब आपके लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा सिक्स पॉइंट टू जीरो परसेंट और आपका मैच्योरिटी अमाउंट बनेगा एक लाख छत्तीस हजार उन्नीस रुपया का। गाइस अगर आप सीनियर सिटीजन्स के लिए अगर एक लाख के FD पांच साल के लिए करते हैं तब आपके लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा सिक्स पॉइंट सेवन जीरो परसेंट और आपका मैच्योरिटी अमाउंट बनेगा एक लाख उनचालीस हजार चार सौ सात रुपया का। गाइस अगर आप जनरल सिटीजन्स के लिए अगर एक लाख के FD मैक्सिमम टाइम यानी दस साल के लिए करते हैं तब आपके लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा सिक्स पॉइंट टू जीरो परसेंट और आपका मैच्योरिटी अमाउंट बनेगा एक लाख पचासी हजार दस रुपया का। और गाइस अगर आप सीनियर सिटीजन्स के लिए अगर एक लाख के FD दस साल के लिए करते हैं तब आपके लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा सिक्स पॉइंट सेवन जीरो परसेंट और आपका मैच्योरिटी अमाउंट बनेगा एक लाख चौरानवे हजार तीन सौ बयालीस रुपया का। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा। अगर फिर भी कोई डाउट रहे तो कमेंट करके जरूर बताएं, मैं आपका कमेंट का रिप्लाई जरूर करूंगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और इस तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.